एक वक्त था जब एक गाउं से दूसरे गाउं जाने के लिए एवं खेतों से समान ढोने के लिए बैल गाड़ी ही काम में आती थी उस वक्त बैल इंसान के दोस्त माने जाते थे बैलो को रुजाना खाना खिलाने के इलावा उनकी मालिश करना उन्हें नहलाने का काम किया जाता था गाड़ी एवं एरोप्लेन के जमाने में बैल गाड़ियां कहीं खोसी गई हैं लेकिन बैल और इंसान के बीच का रिष्टा अभी खतम नहीं हुआ है अभी सोशल मीडिया पर इस नंदी की एक ऐसा ही वीडियो सामने आया है जो हर किसी का ध्यान अपनी और खीच रहा है इस वीडियो को देखने के बाद हर कोई इसे आतम निर्भर भारत के साथ जोड़ कर देख रहा है तो कोई इसे अतुल्ले भारत का उधारन बता रहा है इस नंदी की वीडियो को देखकर महिंद्रा कंपनी के चेर्मैन आनंद महिंद्रा जी ने अपने ट्वीटर पर पोस्ट किया कि अगर जे नंदी बोल पाता तो मुझे जकीन है कि वे दुनिया की किसी भी अन्स्वेम गोशित प्रेरक वक्ता की तुल्ना में जीवन सकरात्मक होने के बारे में बेतर सला देता इस वीडियो में रामुनन्दी बैल खुद से गाड़ी में आता है और अपने आप गाड़ी को जोड़ ले जाता है इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा लग रहा है मानो बैल को हर काम की जानकारी बखूबी है इस वीडियो को देखने के बाद लोग केई तरह की रियक्षन दे रही है अमेरिका के एनाराई रविंदर सिंग जूजर का कहना है कि जैनन्दी बहुत ही समझदार है दूसरों को प्रेणा देने वाली सीख है वहीं कुछ यूजर्स का कहना है कि पश्यों को अपनी जिम्मेदारी अच्छे से पता है और उन्हें अपनी ड्यूटी का पूरा एहसास है इनसान को भी इनसे कुछ सीखना चाहिए इस वीडियो को देखने के बाद केई लोगों का कहना है अब तो जानवर भी आतम निर्बर है गौशाला परवंदक शीरी मोहलाल जी का कहना है कि जानवर इनसान से कहीं ज़्यादा समझदार और वफादार होते हैं बहीं बैल कि इस समझदारी का वीडियो देखने के बाद कुछ लोगों का कहना है कि जै एक अदबुत कारे कुछलता है पश्यों को पता है कि इनसान उससे क्या चाहता है हम इनसानों को जानवरों से कुछ सीखना चाहिए तांकि जीवन में कुछ बदलाब लाया जा सके इसके साथ ही इनसानों को जानवरों पर अत्याचार नहीं करना चाहिए और उनको प्रेम से रखना चाहिए उनकी सेवा करनी चाहिए झाल झाल